गुड मॉर्निंग एवरिवन लास्ट इम हमने मेट्रोपोलेटन एरिया नेट्वॉक हमने पढ़े थे तो मेट्रोपोलेटन एरिया नेट्वॉक का एंट्रोडेक्शन हमने कवर किया था अभी हम इसका एड्वन्टेश इन डिस एड्वन्टेश परेंगे होब आप सब को य नेट वर जो मेंन का हम एडवन्टेश वर है इसका यानि क्या किया अभी अधीज झाहिक है जडियन्स इसकों सेदारा मुंदें। भी इंत्षान एकर्वाब्राफ जडियन्सद का मियल यही तलिएडियन्स का इमपुर्ट्स तप कम णूइसा वेकर रेचे thesis। 1000 MBPS as Main Use Favor Optic जो डाटा ट्रंसमेशन से इसमें क्या होता है इसली यानि जो इसका स्पीड क्या होता है जो मेट्रो परिटरिया नेटवर्क का क्योंकि इसमें डाटा जब हम सेंट करता है तो वह इसली रीच होते है क्योंकि इसमें हेंड़ याणे थावजन एंबीपीस में यह चलते हैं क्योंकि इसमें फेवर लग जाते हैं फेवर ऑब्टिक टैबल लग जाते हैं क्योंकि लाइन से ठोड़ा यह ज़िए ट्व स्टेट्च वगेरा से याणि फेवर ऑब्टिक कैबल क्या है? fast communications इसमें होता है next है with the installations of main user can share their internet connections यानि installations main के installation से users यानि अपना internet connections को share कर सकते है it has sorry share करते है it has high it has a high level security than when wet area network से यानि ये क्या है high secure है क्योंकि इसमें क्या होता है when में क्या होता है white area network में जैसे for example internet के हम बात करें के to white area network के हम example देंगे तो internet है क्योंकि इसमें क्या होता है millions में यानि users होता है इसमें क्या होता है उतना users नहीं होता है एक city को ये सिर्फ cover करते है तो security levels main when से क्या है ये secure है high secure है तो hope आपको ये इसका advantage अच्छे से समच में आ गई होगी next है इसका disadvantage highly technical highly technical people require to set up means main को set up करने के लिए highly technical person की जरूरत होता है means ये एक technical person की जरूरत होता है जब आपको lime ये आपको setup करना हो जिससे कि आप लोगों को पता है जब हम गहर में TV लगाते है तो TV वगेरा लगाते है या telephone lines ये जब बराडमें वगेरा ये गहर में होगी ही लाते है तो हमें यिसको सेट आप करना नहीं हाती है हम आम inसान को यानि उसको सेटप करना नहीं आते हैं एक टेक्ट एकम को हम या करते हैं यानि क्या करते हैं या उसको हम उस फेट करते हैं तो उसको को हम उस परसन को हम क्या कहते हैं तेक्निकल परसन को है तो एक skies person कि यहाँ पर भी जरूरत होता है man mad । next it is very difficult to manage if the size and number of the line network in हैं तो मेन में में अड्म नेटवोग को मैनेज करना यानि क्या है डिफिकल्ट है जब इसका साइस और नमबर अफ लाइन इंक्रीस हो तो जैसे फार एग्जमपल आप लोगों को मैंने देखा था जैसे इसका एग्जमपल जैसे यहां पर क्या है एक दो तीन चार यनि एक ही कर सकते हैं यहां से भी और यहां से भी और यहां से भी और यहां से भी हम यानि क्या कर सकते हैं इसमें लाइन यानि कर सकते हैं क्योंकि यह क्या करते हैं एक सिटी को या करते हैं कावर करते हैं तो इनको यानि मैनेज करना थोड़ा क्या होता है जितना जब इसमें लाइन या एक जगे से दूसरी जगे पर तो इससे क्या होता है एकस्पेंस बढ़ जाता है एकस्पेंस created. इटिफिकल्ट तो मेक थे सिकूरीटी सारी इटिफिकल्टम्ट मेक टुमुके सिकूर्ट। फ़ॉम हैकर्स है यानि सिकूर करना मैन में किया होता है डिफिकल्ट उतहए क्या होता है एके लाइन एक बिल्डिंग यहां पे cover नहीं होता है, इसमें multiple building, multiple campus और यहां पे companies में चाहते हैं, इसमें बहुत सारी users होता है, तो इसमें system को secure रखना यानि थोड़ा मुश्किल होता है hacker से, तो होप सो आप सब को यानि जो main का advantage और metropolitan area network का, यानि advantage और disadvantage अच्छे से समुश में और कोई होगी, जो इसका य videos में आप लोगों को पढ़ा था, तो वो भी आप लोगों को अच्छे से समझ में आ गई होगी, यह एक important यानि क्या है lecture है, exam में अक्सर इसका abbreviations पूछा जाता है, जैसे कि what is different between land and man, man of man में क्या difference है, और man का, man का abbreviations क्या है, full form क्या है, man means metropolitan area network, जैसे कि line local area network, और इन में क्या क्या यानि difference है, यह सारे चीज़े, as of the two tabs में पूछा जाता है, तो hope आप सबने इन सारे lectures को देख के आच्छे से याद करते होगी, और copy पे भी note करते होगी, तो इस video में इतना ही, thank you for watching, see you next video, see you very soon.